यू पी, पंजाब समेत पांच राज्यों के चुनाव में करारी हार के बाद Congress अब इमेज मेकओवर के लिए बड़ी तैयारी कर रही है। इसकी शुरुआत उदयपुर में तेरह से पंद्रह मई तक होने वाले चिंतन शिविर से होगी। सूत्रों का कहना है कि Congress नेताओं का एक धड़ा इस शिविर में ओ बी सी, दलित और अल्पसंख्यक वर्गों के लिए पार्टी में पचास फीसदी आरक्षण की मांग कर सकता है। यानी Congress पार्टी के भीतर ही S C, S T, O B C और माइनॉरिटी के लिए पचास फीसदी आरक्षण का कार्ड चल सकती है। लेकिन इस चिंतन शिविर से पहले ही राजस्थान के दलितों की नाराजगी सामने आ गई है। चिंतन शिविर से ठीक पहले राजस्थान के दलित संगठनों ने संयुक्त रूप से एक श्वेत पत्र जारी करके राजस्थान की Congress सरकार में सत्ता, संगठन और प्रशासन में दलितों की कम भागीदारी पर सवाल उठाया है। सोशल मीडिया पर एक रिपोर्ट वायरल हो रही है जिसमें जाति के हिसाब से राजस्थान सरकार में मंत्रियों, अफसरों के साथ साथ Congress संगठन में दलितों की भागीदारी के आंकड़े बताए गए हैं। इस रिपोर्ट ने Congress की नींद उड़ा दी है। ये अपनी तरह की पहली रिसर्च रिपोर्ट है जो इस बात की तरफ इशारा करती है कि दलित हितैषी होने का दावा करने वाली पार्टी और सरकार दलितों को अवसर प्रदान करने से बच रही है। इससे ये भी पता चलता है कि छत्तीस कौम के नेता होने का दावा करने वाले अधिकांश नेताओं को दलितों पर यकीन नहीं है। वे अपने निजी स्टाफ से लेकर ओ एस डी और गनमैन से लेकर ड्राइवर तक दलित समुदाय से लेना पसंद नहीं करते। इतना ही नहीं बल्कि ब्यूरोक्रेसी के उच्च स्तर यानी मुख्य सचिव, अतिरिक्त मुख्य सचिव और प्रिंसिपल सेक्रेटरी जैसे अहम पदों पर भी दलितों को भागीदारी देने से बचने की कोशिश की जाती है। मुख्यमंत्री ashok gehlot खुद ओ बी सी समाज से आते हैं और जोर देकर खुद को दलित हितैषी बताते हैं, लेकिन जो आंकड़े सामने आए हैं उससे उनके फर्जी दलित प्रेम की हवा निकल गई है। किसी भी समाज को मजबूत बनाने के लिए उसे सत्ता, शासन और संगठन में भागीदारी देनी होती है, लेकिन ये रिपोर्ट दिखाती है कि ashok gehlot को दलितों में ना ही टैलेंट नजर आ रहा है और ना ही उन्हें दलितों पर भरोसा है। आइए जानते हैं कि उनके राज में दलितों को कितनी भागीदारी मिली है। मुख्यमंत्री कार्यालय और निवास। किसी सूबे में सत्ता का असली केंद्र सचिवालय, मुख्यमंत्री कार्यालय और मुख्यमंत्री के घर को माना जाता है, क्योंकि यहीं से राज्य को चलाने वाला हर फैसला लिया जाता है। इस वायरल रिपोर्ट में दी गई सूची देखने पर पता चलता है कि मुख्यमंत्री ने कुल आठ ओ एस डी नियुक्त किए हैं, जिनमें से चार ब्राह्मण जाति से हैं, तीन अन्य पिछड़ा वर्ग से हैं और एक अल्पसंख्यक समुदाय से हैं। यानी ashok gehlot साहब एक भी अनुसूचित जाति समुदाय के व्यक्ति को अपना विशेषाधिकारी बनाने लायक नहीं समझते। वे उन तबकों पर भरोसा जताते हैं जिन तबकों का Congress पर कोई भरोसा नहीं है, यानी कि जिन सवर्णों ने उनको वोट ही नहीं दिया, उन सवर्णों के लोगों को, अफसरों को वो विशेष पद दे रहे हैं।
ब्यूरोक्रेसी में मुख्यमंत्री कार्यालय में मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव की सबसे पावरफुल पोस्ट पर कुलदीप रांका विराजमान हैं। वे जैन समुदाय से आते हैं। मुख्यमंत्री के अन्य निजी सचिवों पर नजर डालें तो वहां भी एक ओ बी सी और दो सामान्य वर्ग के अफसर दिखते हैं। संयुक्त सचिव में महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों के साथ विशेष पिछड़ा वर्ग के गौरव बजाज और अल्पसंख्यक समुदाय के शाहीन अली खान नजर आते हैं। अनुसूचित जाति से महज अजय असवाल जैसे अधिकारी की नियुक्ति दिखती है। अगर सी एम ओ और सी एम आर में तैनात सभी अधिकारी कर्मचारियों की लिस्ट का विश्लेषण करें तो पता चलता है कि सबसे ज्यादा सामान्य वर्ग के लोग इस पावर सेंटर पर काबिज हैं। दूसरे स्थान पर डोमिनेंट ओ बी सी के लोग हैं। सत्ता के सेंटर्स में दलित समुदाय से पांच फीसदी लोग भी नहीं हैं और शायद इसीलिए इस हाई लेवल पर दलितों और उनके मुद्दों पर कोई संवेदनशीलता दिखाई नहीं पड़ती। राजस्थान में दलितों के खिलाफ अपराध में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है, लेकिन जहां आपके लोग हैं ही नहीं वहां आपकी बात भला कौन करेगा। दलित अधिकारियों की फील्ड पोस्टिंग। ashok gehlot सरकार में सिर्फ सचिवालय, सी एम ऑफिस और आवास पर ही दलित गायब नहीं हैं, बल्कि अठारह फीसदी आबादी वाले अनुसूचित जाति समुदाय के आई ए एस और I P S अधिकारियों में से ज्यादातर को कम अहमियत वाले नॉन फील्ड पोस्टिंग मिली हुई है। अनुसूचित जाति के ज्यादातर I P S को या तो पुलिस हेडक्वार्टर में पोस्टिंग मिली है या फिर वो होमगार्ड या फिर ट्रेनिंग जैसे महकमों में खप रहे हैं। ashok gehlot सरकार उन्हें फील्ड पोस्टिंग देने से भरपूर तरीके से बच रही है, उन्हें पोस्टिंग नहीं मिली है। मजबूरी में या सिर्फ दिखाने के लिए कहें तो चार जिलों में एस पी और छह जिलों में कलेक्टर के पदों पर दलित बैकग्राउंड से आने वाले अफसरों को नियुक्ति दी गई है। जिला कलेक्टर के रूप में आप देखें तो अजमेर में अंशदीप, करौली में अंकित कुमार सिंह, बूंदी में रेणु जयपाल, भरतपुर में आलोक रंजन, जैसलमेर में प्रतिभा सिंह और नागौर में पीयूष सामरिया पोस्टेड हैं। और एस पी के रूप में आप देखेंगे तो भीलवाड़ा के पुलिस अधीक्षक हैं आदर्श सिद्धू, झालावाड़ में मोनिका सेन हैं, सीकर में एस पी कुंवर राष्ट्रदीप हैं और कोटा ग्रामीण में कविंद्र सागर के नाम सामने आते हैं। जबकि तैंतीस जिलों में कम से कम छह जिलों की तरह ही एस पी भी और लगने चाहिए थे। स्टेट कैडर में पांच लोगों को आर ए एस से पदोन्नत करके आई ए एस बनाया गया, लेकिन उनमें एक को भी फील्ड पोस्टिंग नहीं दी गई। राज्य मंत्रिमंडल में भागीदारी। अफसरों की बात हो रही है तो मंत्रियों का जिक्र भी कर लेना चाहिए। आपको ये भी जानना चाहिए कि ashok gehlot सरकार में कितने दलितों को मंत्री बनाया गया है। वैसे कहने के लिए तो आज़ादी के बाद राजस्थान की राजनीति में पहली बार अनुसूचित जाति के चार कैबिनेट मिनिस्टर बनाए गए हैं, जिनमें ममता भूपेश, भजनलाल जाटव, टीकाराम जूली और गोविंद राम मेघवाल को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। आज़ादी के बाद ये पहला मौका है जब सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के साथ सार्वजनिक निर्माण विभाग, महिला और बाल अधिकारिता विभाग और प्रशासनिक नीति निर्धारण जैसे विभाग दलित मंत्रियों को दिए गए हैं। ashok gehlot ने किसी दलित को राज्य मंत्री नहीं बनाया है। Congress से अनुसूचित जाति के उन्नीस विधायक हैं और एक विधायक बाबूलाल नगर निर्दलीय हैं, लेकिन सरकार को समर्थन कर रहे हैं। तो इस तरह कुल बीस विधायक हैं, जो कुल विधायकों का सिर्फ दस फीसदी हैं।
राजनीतिक नियुक्तियों में अनुसूचित जाति। किसी राज्य में मंत्री और अफसरों के अलावा उस राज्य के बोर्ड्स, आयोग और निगमों की कुर्सी पर बैठने वाले लोग भी बहुत ताकतवर होते हैं। उन्हें मंत्रियों की तरह ही तमाम सुख सुविधाएं मिलती हैं। वहां दलितों की क्या हालत है वो भी देख लीजिए। लिस्ट कहती है कि राजस्थान सरकार में ashok gehlot सरकार के करीब साढ़े तीन साल पूरे होने के बाद ashok gehlot सरकार ने अब तक तीन चरणों में कुल एक सौ पच्चीस लोगों को अलग अलग आयोगों, बोर्डों, निगमों और समितियों में नियुक्त किया है। लेकिन इस लिस्ट को देखने पर पता चलता है कि गहलोत सरकार ने अब तक सिर्फ ग्यारह दलितों को ही यहाँ नियुक्त किया है, जबकि आबादी के अनुपात में देखें तो कम से कम तेईस लोगों को, दलित बैकग्राउंड से आने वाले लोगों को यहाँ नियुक्त किया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जिन लोगों को नियुक्तियां मिली हैं उनको या तो अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जाति वित्त विकास निगम, सफाई कर्मचारी आयोग और अंबेडकर पीठ जैसे महकमों में नियुक्ति मिली है, क्योंकि इन जगहों पर इन्हीं समुदायों के किसी व्यक्ति को नियुक्त करना होता है। इसे आप सरकार की मजबूरी कह सकते हैं, क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो एस सी कमीशन से लेकर सफाई कर्मचारी आयोग तक में भी सवर्णों या फिर डोमिनेंट ओ बी सी के लोग नियुक्त कर दिए गए होते। राज्य की Congress सरकार ने अन्य महत्वपूर्ण राजनीतिक नियुक्तियों से दलितों को पूरी तरह से दूर रखा है। तीन लोगों को समितियों, बोर्ड और आयोगों में सदस्य बनाया है। इनका न कोई दफ्तर है, न ही कोई अधिकार है और उन्हें केवल नाम मात्र की नियुक्ति देकर महज खाना पूर्ति कर ली गई है। इस तरह राजनीतिक नियुक्तियों पर भी दलितों की हिस्सेदारी सुनिश्चित नहीं हो पाई है। गौरतलब बात यह भी है कि राज्य सरकार ने पैंतालीस अध्यक्ष बनाए हैं, जिनमें से महज तीन ही दलित हैं। इसी तरह उपाध्यक्ष भी तीन ही बनाए गए हैं। विभिन्न बोर्डों, समितियों में अड़सठ कुल सदस्यों में महज पांच सदस्य अनुसूचित जाति के नियुक्त हुए हैं। इससे भी गंभीर बात यह है कि राजनीतिक नियुक्तियों में तीस लोगों को मंत्री का दर्जा दिया गया है, जिसमें तीन को तो कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। इसमें एक भी दलित नहीं है और सत्ताईस राज्य मंत्रियों में सिर्फ शंकरलाल यादव को राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया है, जबकि कई अन्य समुदायों में एक ही जाति के बहुत से लोगों को मंत्री का दर्जा प्राप्त है और उनको सरकारी सुख सुविधाएं मिल रही हैं। उनके पास गाड़ी, बंगला, अफसर, सब तमाम लोग उनकी सेवा में लगे हुए हैं। उनको ये नियुक्तियां मिली हैं राज्य सरकार की ओर से। अब आप ashok gehlot जी से पूछिए ऐसा क्यों हुआ, किसके कहने पर हुआ और ये किसने किया है, ये जरूर पूछा जाना चाहिए। Congress संगठन में अनुसूचित जाति की भागीदारी। अब तक तो आपने राजस्थान सरकार और प्रशासन में दलितों की हालत के बारे में जाना। अब बात करते हैं Congress पार्टी के अपने अंदरूनी संगठन के बारे में। ये जानना बेहद जरूरी है कि Congress ने पार्टी के भीतर कितने दलित नेताओं को जगह दी है। वायरल रिपोर्ट के मुताबिक राजस्थान प्रदेश Congress के अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और प्रवक्ता के रूप में कोई भी दलित नामित नहीं है। यहां तक कि प्रदेश में लंबे समय से Congress अनुसूचित जाति विभाग के अध्यक्ष का पद भी खाली पड़ा है, उस पर कोई नियुक्ति नहीं हुई, उसे भरा नहीं गया। वर्तमान प्रदेश कार्यकारिणी के सात उपाध्यक्षों में सिर्फ एक गोविंद राम मेघवाल को उपाध्यक्ष बनाया है। आठ महासचिवों में से दो महासचिव प्रशांत बैरवा और वेद प्रकाश सोलंकी हैं। चौबीस सचिवों में से भी सिर्फ दो, सचिन सरवटे और शोभा सोलंकी दलित बैकग्राउंड से हैं। Congress संगठन में चवालीस पदाधिकारियों में से सिर्फ पांच दलितों को जगह मिल पाई है। यही हाल जिलाध्यक्षों का भी है। कुल तैंतीस प्रशासनिक जिले हैं और काफी ग्रामीण जिले बनाए गए हैं। कुल मिलाकर चालीस जिलाध्यक्षों में तीन दलितों को जिलाध्यक्ष के रूप में कमान सौंपी गई है। उनमें से एक बूंदी के जो जिलाध्यक्ष हैं सी एल प्रेमी, उनको तो पार्टी पहले ही निकाल चुकी है, वो पार्टी से ही निष्कासित हैं। और जो लोग पदाधिकारी बनाए गए हैं उनमें से भी अधिकतर मंत्री, विधायक या राजनीतिक नियुक्तियों के लाभार्थी हैं, जिसके चलते दलितों का प्रतिनिधित्व सिकुड़ता जा रहा है। यानी Congress के अंदर संगठन में भी दलितों को उनकी आबादी के लिहाज से उचित प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया। राजस्थान में Congress संगठन में दलितों के प्रतिनिधित्व को देखकर ये साफ हो जाता है कि पार्टी को दलितों के वोट तो थोक में चाहिए, लेकिन उनको संगठन में भागीदारी देकर नेता बनाना मंजूर नहीं है। यानी वोट हमारा और राज तुम्हारा। राजस्थान में Congress इसी मंत्र पर चल रही है। राज्य बजट में दलितों की हिस्सेदारी। राजस्थान सरकार ने दलित आदिवासी समुदाय के सर्वांगीण विकास के लिए एक स्पेशल कानून का हौसला दिखाया, लेकिन अनुसूचित जाति उप योजना के तहत आवंटित होने वाला बजट काफ़ी कम है। ये दलितों की आबादी के अनुपात में नहीं है और ये आ, मतलब जितना खर्च किया जाना चाहिए था उतना नहीं हो रहा है। आप आंकड़े देखेंगे तो साल दो हज़ार उन्नीस बीस में राजस्थान का जो अनुमानित बजट था वो दो लाख अट्ठारह हज़ार दो सौ बाईस पॉइंट एक करोड़ था, लेकिन अनुसूचित जाति को उपयोजना के नाम पर सिर्फ तेरह हज़ार सात सौ नवासी पॉइंट दो करोड़ रुपए ही मिले। यानी यहां भी गहलोत सरकार खेल कर गई। दो अप्रैल दो हज़ार अठारह के आंदोलन के मुकदमों की स्थिति। दो अप्रैल दो हज़ार अठारह को S C S T act को बचाने के लिए देश भर में जबरदस्त आंदोलन हुआ था। राजस्थान में उस वक्त बी जे पी की सरकार थी, वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री थी और दलित प्रदर्शनकारियों पर उस समय सैकड़ों मुकदमे दर्ज किए गए थे, हजारों लोगों को गिरफ्तार किया गया। उन मुकदमों और दमन करने वाली कार्रवाई से दलित आदिवासी वर्ग के लोग काफी नाराज हुए थे। वो वसुंधरा राजे से बहुत नाराज थे और उन्होंने डिफीट बी जे पी अभियान चलाया था, कैंपेन चलाया था पूरा राजस्थान में कि भाजपा को सत्ता से बेदखल करना है और सत्ता से हटाने में, Congress की सरकार बनाने में इन दलित आदिवासियों ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। और चुनाव के दौरान Congress के आला नेताओं ने दलित आदिवासी कार्यकर्ताओं को भरोसा दिलाया था कि अगर Congress की सरकार आई तो सभी मुकदमे वापस ले लिए जाएंगे। Congress पर दलित आदिवासी समुदाय के लोगों ने भरोसा जताया। उन्होंने यकीन किया कि Congress मुकदमे वापस ले लेगी, लेकिन सत्ता में आने के लगभग साढ़े तीन साल बीत चुके हैं। इतना समय बीत जाने के बावजूद अभी तक सभी मुकदमे वापस नहीं लिए जा सके हैं। सूचना के अधिकार कानून के तहत मिली जानकारी के मुताबिक राजस्थान में कुल तीन सौ बाईस मुकदमे दर्ज किए गए थे, जिनमें से एक सौ उनतीस प्रकरणों में चालान किया जा चुका है, एक सौ अस्सी मामलों में एफ आर लग चुकी है और तेरह मामलों में अभी जांच चल रही है।
राजस्थान सरकार ने अभी तक केवल सतासी मुकदमे ही वापस लिए हैं और इस तरह हम देख सकते हैं कि दलित आंदोलनकारियों को राहत देने में सरकार की उदासीनता साफ साफ नजर आती है। उनकी नीयत को आप समझ सकते हैं, जबकि दलित आदिवासी समुदाय के मंत्री, विधायक और विभिन्न सामाजिक संगठन सभी मुकदमे वापस लेने की पुरजोर मांग कर रहे हैं, लेकिन Congress ने अपना चुनावी वादा नहीं निभाया। राजस्थान में दलित अत्याचार। अब एक नजर डालते हैं राजस्थान में दलित उत्पीड़न की वारदातों पर। राजस्थान पिछले कुछ सालों से दलित अत्याचार का हब बनता जा रहा है, या यूं कहें कि राजस्थान दलितों की कब्रगाह बनता जा रहा है, क्योंकि दलितों के साथ मारपीट, हत्याएं और दलित महिलाओं से बलात्कार के भयानक मामले सामने आ रहे हैं। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक साल दो हज़ार उन्नीस में पैंसठ, दो हज़ार बीस में चौरासी और दो हज़ार इक्कीस में पिचासी दलितों की निर्ममता से हत्या कर दी गई थी। साल दो हज़ार बाईस के प्रारंभिक महीनों में भी हमने देखा कि दलितों पर अत्याचार और जो उत्पीड़न है उसके काफ़ी सारे मामले सामने आ चुके हैं। हत्याओं पर नजर डालें तो हम पाते हैं कि साल दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार इक्कीस के तीन साल में हत्या के मामलों में तीस दशमलव सात सात प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। यानी जब से ashok gehlot मुख्यमंत्री बने हैं उसके बाद से दलितों के खिलाफ ये इस तरह के मामले तीस फीसदी बढ़ गए हैं। पिछले तीन सालों में आ, कुल दो सौ चौंतीस दलितों को मार डाला गया है, यानी कि हर चौथे दिन एक दलित की हत्या हो रही है। ये राजस्थान की हालत है। और इसी तरह दलित महिलाओं पर अत्याचार के मामलों का भी जो दर है वो ज़बरदस्त तरीके से बढ़ी है। आप देखेंगे कि दो हज़ार उन्नीस में पाँच सौ चौवन मामले दर्ज हुए थे जिनमें दलित महिलाओं के खिलाफ यौन हिंसा हुई, और फिर दो हज़ार बीस में चार सौ छिहत्तर मामले रजिस्टर किए गए और साल दो हज़ार इक्कीस में पाँच सौ छियासठ ऐसे मामले दर्ज हुए जिसमें दलित महिलाओं के साथ यौन हिंसा हुई। दो हज़ार इक्कीस तक आते आते आप देखेंगे तो अठारह दशमलव नौ एक प्रतिशत मामले बढ़ गए हैं, यानी यहाँ भी आप देखेंगे तो जिस तरह से तीस फीसदी हत्या की दर बढ़ी, उसी तरह से महिलाओं के खिलाफ यौन हिंसा, यौन हमलों की जो दर है वो करीब करीब उन्नीस फीसदी बढ़ गई है राजस्थान के ashok gehlot सरकार के कार्यकाल में। पिछले तीन सालों में आप देखेंगे तो पंद्रह सौ छियानवे दलित महिलाओं के साथ बलात्कार की घटनाएं हुई हैं, यानी राजस्थान में हर दो दिन में तीन दलित महिलाओं के साथ बलात्कार की वारदात हो रही हैं। दलित समुदाय पर अत्याचार के सभी मामले देखें तो दो हज़ार उन्नीस में छह हज़ार सात सौ चौरानवे मामले दर्ज हुए थे, दो हज़ार बीस में ये बढ़कर सात हज़ार सत्रह हो गए और दो हज़ार इक्कीस में सात हज़ार पाँच सौ चौबीस मामले पंजीकृत हुए, यानी जिनमें S C S T act की धाराएं जोड़ी गई। अगर इन आंकड़ों की आ, साल के हिसाब से आप बढ़ोतरी पर नजर डालेंगे तो ये घटने की बजाय बढ़ रहे हैं, यानी कि ashok gehlot सरकार के आने के बाद ये दलित उत्पीड़न की वारदातें लगातार बढ़ रही हैं। दो हज़ार उन्नीस की तुलना में तीन सौ तीस मामले बढ़ गए हैं, लेकिन इनमें चालान, एफ आर और सजा का प्रतिशत देखने पर आपको पता चलता है कि राज्य की जो पुलिस है यानी राजस्थान पुलिस, वो दलित एट्रोसिटी के मामलों में कितनी संवेदनशील है। बहुत कम ऐसे मामले जिसमें पुलिस बहुत कहें कि तेजी से काम करती है, रिपोर्ट दर्ज करती है या फिर इन्वेस्टिगेशन करती है और उन्हें कोर्ट में सजा दिलाने का काम करती है।
S C S T act में दर्ज मामलों में सजा मिलने की दर राजस्थान में दस फीसदी से भी कम है, यानी कि ashok gehlot सरकार ना ही राजस्थान में दलितों की रक्षा कर पा रही है और ना ही उन्हें न्याय दिला पा रही है। ए सी बी के प्राइम टारगेट पर हैं दलित जनप्रतिनिधि, कर्मचारी और अधिकारी। ये रिपोर्ट कहती है कि राज्य के एंटी करप्शन डिपार्टमेंट की ओर से अनुसूचित जाति के वार्ड पंच से लेकर आई ए एस अफसर तक चुन चुनकर उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। पिछले तीन सालों में ए सी बी निरंकुश तरीके से इस वर्ग के हर स्तर के व्यक्ति को भ्रष्टाचार के प्रकरणों में उलझा रही है। कई मामलों में तो प्लांटेड सबूतों के आधार पर कार्रवाई की जा रही है, तो उन्हें तुरंत गिरफ्तार कर लिया जाता है, सेवाओं से निलंबन कर दिया जाता है या फिर बर्खास्त करने की भी कार्रवाई की जाती है और तब तक आरक्षित वर्ग के व्यक्ति का पूरा करियर बर्बाद हो जाता है। एसी पर ए सी बी यानी कि एंटी करप्शन ब्रांच पर जो राजस्थान के उस पर ये जबरदस्त आरोप लगे हैं कि वो जानबूझकर अनुसूचित जाति के अधिकारी कर्मचारियों के खिलाफ इस तरह के मामलों को दर्ज कर रही है, उन पर कार्रवाई कर रही है और अनुसूचित जाति अधिकारी कर्मचारी एसोसिएशन ने भी इस बारे में जबरदस्त विरोध किया है। तो ये आरोप भी राजस्थान की गहलोत सरकार पर लग रहा है क्योंकि एंटी करप्शन ब्यूरो उन्हीं के अधीन आता है। क्या निष्कर्ष निकला? तो इस रिपोर्ट को देखकर आप भी इस नतीजे पर पहुंच गए होंगे कि राजस्थान की Congress सरकार दलितों के साथ बहुत अन्याय कर रही है। जिन दलितों ने राजस्थान में उनकी सरकार बनवाई, उन्हीं दलितों को Congress की ashok gehlot सरकार ने ठिकाने लगा दिया। गहलोत के राज में ना ही दलितों को उनकी आबादी के लिहाज से भागीदारी मिली, ना ही दलितों के खिलाफ हो रहे अत्याचारों पर रोक लग पाई। Congress को अब ये सोचना होगा कि वो इस तरह दलितों को कब तक मूर्ख बनाती रहेगी। आपका इस बारे में क्या कहना है? राजस्थान में हमने दलितों की स्थिति पर सरकार, सत्ता, प्रशासन में जो दलितों की भागीदारी है उस पर ashok gehlot सरकार की कहें कि कपटी जो उनकी सोच है, जो उन्होंने चाल चली है, साजिश है, उसको हमने बेनकाब करने की कोशिश की। इस वायरल रिपोर्ट के आधार पर हमने जो उस रिपोर्ट में कहा गया है वो तथ्य आपके सामने पेश किए। इस रिपोर्ट पर आप क्या कहना चाहते हैं, क्या सोचते हैं Congress और दलितों के भविष्य पर? क्या चिंतन शिविर से कुछ ऐसा निकल पाएगा कि ये रिपोर्ट बेमानी हो जाए और दलितों को उनका वाजिब हक मिल सके? इसके बारे में आप क्या सोचते हैं वो ज़रूर लिखें। कमेंट में आप अपनी राय दे सकते हैं, हम आपकी राय ज़रूर पढ़ते हैं। आपसे मेरी गुजारिश है साथियों कि अगर आप यूट्यूब पर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप घंटी का बटन दबाएं ताकि आपको तमाम नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएं। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी हम हम एक्टिव हैं, आप वहाँ भी हमारे हैंडल्स को फॉलो कर सकते हैं। इस रिपोर्ट में इतना ही साथियों। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित और असरा। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक आप देखते रहिए the news beak.